Hello Friends, APNA KITCHEN me aapka swagat hai. आज मैं नॉर्मल कढ़ाई में मछली फ्राई करने का ऐसा तरीका बताऊंगी कि कभी भी आपका मछली कढ़ाई में चिपकेगा भी नहीं और टूटेगा भी नहीं, एकदम फ्रेश मछली निकलेगा। तो फ्रेंड्स, वीडियो पूरा देखिएगा। अगर मछली फ्राई करने का तरीका पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए शुरू करते हैं। मछली को अच्छे से साफ़ कर लेंगे, उसके बाद धो करके एक बर्तन में रख लेंगे। अब हम उसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा छोटा चम्मच नमक। अब इन सारे मसालों को अच्छे से हाथों की हेल्प से मछली के हर एक पीसेस पे लगा लेंगे। तो इस तरह से हर एक मछली के पीसेस पे मसालों को लगा लें और मसालों को लगाने के बाद हम लोग पाँच मिनट तक साइड में रख देंगे मैरिनेट होने के लिए, ताकि सारी चीज़ें मछली के अंदर तक चले जाएं। तो फ्रेंड्स, हमारे बहुत से व्यूअर्स पूछ रहे थे, मैम हम मछली फ्राई करते हैं तो हमारी कढ़ाई में चिपक जाती है और मछली टूटने लगती है। तो मैं सोची कि मैं इस पर एक वीडियो बनाती हूँ और आपको दिखाती हूँ कि मछली कैसे फ्राई करेंगे तो आपकी मछली टूटेगी नहीं, एकदम फ्रेश निकलेगी। चूल्हे पर कढ़ाई रख देंगे और गैस ऑन कर लेंगे। अब हम उसमें ऐड करेंगे चार बड़ा चम्मच सरसों का तेल और तेल को हाई फ्लेम पर अच्छे से गर्म होने देंगे। जब तेल गर्म हो जाएगा तब हम उसमें ऐड करेंगे मैरिनेट किए हुए मछली के पीसेज। तो एक बार में जितना है उतना ही डालें, ज़्यादा ना डालें, कुछ स्पेस खाली रखें। अब हम एक तरफ से मछली को मीडियम टू हाई फ्लेम पर फ्राई होने देंगे। जब एक तरफ से मछली फ्राई हो जाएगा ना तो आपको दिखाई देने लगेगा कि नीचे की मछली फ्राई हो गई है। तब उसी टाइम हम लोग गैस का फ्लेम एकदम लो कर देंगे और लो फ्लेम पर दो मिनट तक मछली को छोड़ देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मछली नीचे की फ्राई हो गई है। अब हम लो फ्लेम पर दो मिनट तक छोड़ देंगे ताकि मछली ठंडी हो जाएगी और बिल्कुल कढ़ाई से चिपकना बंद हो जाएगी और निकल जाएगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मछली ठंडी हो गई है। अब हम दूसरी तरफ पलट देंगे और आप देखिए ना कितना ईजिली दूसरी तरफ से पलट गई मछली, बिल्कुल भी कढ़ाई में चिपकी नहीं। तो फिर से अब हम गैस का फ्लेम हाई कर लेंगे और दूसरी तरफ से मछली को फ्राई होने देंगे। तो जब दूसरी तरफ से भी फ्राई हो जाएगी तब हम गैस का फ्लेम दो मिनट तक लो कर देंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, लो फ्लेम करने के बाद हमारी मछली बिल्कुल अच्छे से कढ़ाई से छूट गई है और दोनों तरफ से मछली बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो गई है। गैस का फ्लेम लो कर देने से मछली हल्की सी ठंडी हो जाती है और बहुत ही ईजिली कढ़ाई से निकल जाएगी। अब हम फिर से गैस का फ्लेम मीडियम कर लेंगे और बाकी का भी जो मछली है इसी प्रोसेस से इनको भी फ्राई कर लेंगे। तो देखिए हमारी सारी मछली फ्राई हो गई है और आप देख सकते हैं मछली बिल्कुल चिपकी नहीं है कढ़ाई में और टूटी भी नहीं है। तो इस प्रोसेस से जब मछली फ्राई करेंगे ना तो बिल्कुल भी आपकी मछली टूटेगी नहीं और कढ़ाई में चिपकेगी भी नहीं। तो इस प्रोसेस को ध्यान में रखते हुए मछली को फ्राई करें और इंजॉय करें। तो अगर मेरा मछली फ्राई करने का ये तरीका आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस रेसिपी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।